यह इस वक्त हम खड़े हैं अपने टेला फारम पे और इस वक्त यह और नई प्लांटेशन का काम चल रहा है जिसमें कि आप देख रहे हैं पौदे से पौदे की दूरी 10 फीट रखी जा रही है और नए प्लांट्स लगाए जा रहे हैं पूरी फीड हम त्यार कर रहे हैं कि इस तरीकी से धागा बांद दिया है और ऐसे यह हर दस फिट पर एक धागा बंदा हुआ है इसे इदर हम देख रहे हैं और आगे भी देखेंगे तरह यह इस तरीकी से देशी एक तरीका है बांदने का निशान लगाने का और यह पूरी डूरी आप देखेंगे लास सक धूम ज्यादा है और पूरे एक लिर आ रही है फिल्ड है और इस तरीकी से निशान लगते हुए कुछ पॉद ही यहां लगाए जा चुके हैं यह पॉद आप देखेंगे लगने के टाइम पर लगबक दो तीन चार इंच का पॉदा होता है टिशू गल्चर बर्माटीक है और यहार दो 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 स्ट पर पॉदे लगा दिये हैं पहली से निकालके पॉदे लग चुके हैं और इसमें कुछ कमपोस्ट भी डाल दिये हैं लगाने के टाइम पर देखेंगे कमपोस्ट है और उसका थोड़ा पानी डाल दिया है और कुछ दीमक के दवाई आती है कि रेजेंट जो हर पॉदे में 20-30 ग्राम देना जरूरी होता है तो डाल दिए अभी बिल्कुल ननने नने पॉदे हैं आप देखेंगे बिल्कुल जिरो लेबल का प्लांट है पर दिए तो लांटेशन चल रही हमारे टीम लगी हुई है सबकी अलगसा काम है यह लोग मारिकेंट कर रहे हैं कुछ गढ़ा खोच दे और कुछ और निशान के वाद से पीड़ को रख रहे हैं और लगा रहे हैं अ कि इस तरीकछ से दोस्तों यह प्लांटेशन होती है तोड पूरी विज्ञानिक तरीके से इस खेती को कमर्शिल फार्मिंग प्रोजेक्ट को किया जा सके कर दो से लबालब भर जाएगी जो हमारे से कॉंटेट फार्मिंग कर रहे हैं हम उनके लिए अपना प्रोजेक्ट त्यार करके रख देंगे और दूर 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 देखिए इस पूरे में डिप हमने इंस्टॉल कर दिये हैं उदर पीशे देखिए तो फवारे चल भी रहे है लूपते हैं पता नहीं आपको दिख रहा होगा या नहीं तो रहा कोशिश करता हूं नजदी जाकर दिखाने की और इस तरी के पूरी टीम यह प्लांटेशन में लगी हुई है धरने माद मैं आपका दोस्त राकेश कोईल मास्क कटा देता हूं खुले के इतने करो नगा ज्यादा ऐसा मुश्किल नहीं है चालेंज नहीं है और अच्छा कुला मोहल है बड़ी आना दा रहे हैं अच्छे नीम के बड़े पेड़ भी लगे हैं और इस तरीके से हम देख सकते हैं पुरे टीम यहां काम कर रही है तो सब लोग इस पर प्रॉफिटेबल वेंचर का इससा बने और हम आसाज इस फार्मी को करें धन्यवाद